Hello guys welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पर हम स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel SKM study पर। और यहां पर हम जानेंगे क्लास ट्वेल्थ, आपको मैं बता ही रहा हूं, अब इसमें जानेंगे class eleventh biology chapter number four प्राणी जगत, ठीक ना। प्राणी जगत, प्राणी जगत में हमारा ये अगला दूसरा लेक्चर है। पहला लेक्चर आपको अपलोड कर दिया गया है, आप जाके देख सकते हैं। यहाँ पे जानेंगे सममिति यानी कि सिमेट्री हमारा क्या होता है, सममिति हमारा क्या होता है। तो अगर हम देखें तो जो विचार विचाराधीन भागों में समानता होने पर जो जंतु होते हैं हमेशा क्या कहलाते हैं, सममिति कहलाते हैं। यानी कि किसी भी त्रिविमीय वस्तु की तरह त्रिविमीय जंतु का शरीर भी विभिन्न प्रकार का सममिति प्रदर्शित करता है। जैसे कि अगर हम लोग देखेंगे तो जो हमारा त्रिविमी में देखें यानी सममिति में देखें तो हमारा क्या है, जैसे कि मकड़ी, मकड़ी आप लोग जानते हैं, मकड़ी हमारी क्या होती है, त्रिविमी में होती है। पैरामीशियम भी हमारी क्या होती है, त्रिविमी में होती है। तो ये सब हमारे क्या होते हैं, हमारे सममिति होते हैं यानी कि सिमेट्री होते हैं। अगर कट करके इसको रखेंगे तो ये एक बीच में ही आते हैं। तो अगर हम देखें तो सममिति क्या होता है, तो लिखेंगे किसी भी त्रिविमी त्रिविमी वस्तु की तरह वस्तु की तरह किसी भी त्रिविमी वस्तु की तरह त्रिविमी जंतु का शरीर भी त्रिविमी जंतु का शरीर भी विभिन्न प्रकार की सममिति प्रदर्शित करता है, ठीक ना। और सममिति के आधार पर जंतुओं का शरीर सममिति के आधार पर आधार पर जंतुओं आधार पर जंतुओं का शरीर, जंतुओं का शरीर अरीय सममिति, अरीय सममिति, द्विपार्श्व सममिति, सममिति, गोलीय, गोलीय सममित या, या असममित, असममित होता है। ठीक है ना, इसको याद रखना, असममित होता है। अगर यहाँ पे देखें सममित की परिभाषा तो लिखेंगे विचाराधीन भागों में समानता होने पर जंतु सममित कहलाता है। क्या लिखेंगे? विचाराधीन भागों में समानता होने पर जंतु, होने पर जंतु सममित कहलाता है। सममित कहलाता है। ठीक है ना। अब इसमें हम लोग बात किए हैं अरीय सममिति की। अरीय सममिति या अरीय सममित भी इसको कह सकते हैं, द्विपार्श्व सममिति या फिर द्विपार्श्व सममित भी कह सकते हैं। ठीक है ना, याद रखिएगा इसे। अब हम जानेंगे कि जंतुओं में यह प्रायः तीन प्रकार का पाया जाता है। जंतुओं में, जंतुओं में प्रायः यह तीन प्रकार का पाया जाता है। तीन प्रकार का पाया जाता है। कितने प्रकार का पाया जाता है? तो तीन प्रकार का। चलिए देखते हैं। पहला जो होता है वो होता है हमारा अरीय सममिति। पहला क्या होता है? अरीय, अरीय सममिति, रेडियल सिमेट्री, इंग्लिश बोले तो रेडियल सिमेट्री के नाम से जानते हैं। रेडियल सिमेट्री मतलब क्या होता है? अरीय सममिति। अरीय सममिति क्या होती है? तो जब जंतुओं को उसके मध्य लंब अक्ष से गुजारी रेखा से किसी तल पर काटने पर दो समान भाग प्राप्त होते हैं तो तो जंतु अरीय सममिति कहलाता है। अरीय सममिति क्या होता है? याद रखिएगा, यहाँ आप लिखेंगे जब जंतु जब जंतु को उसके, जब जंतु को उसके मध्य लंब अक्ष लंब अक्ष से गुजरती रेखा से रेखा से किसी भी तल में तल में काटने पर दो समान भाग प्राप्त होते हैं, भाग प्राप्त होते हैं, भाग प्राप्त होते हैं तो जंतु अरीय सममिति कहलाता है। तो जंतु क्या कहलाता है हमारा? अरीय सममिति कहलाता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। जैसे अगर देखें तो इस प्रकार का सममिति प्रायः किसमें पाया जाता है हमारा? तो संघ सीलेंटरेटा के वर्ग के एंथोजोआ के कुछ सदस्यों तथा संघ टीनोफोरा के सदस्यों में पाया जाता है, ठीक है ना, याद रखा। किसमें किसमें पाया जाता है? तो एग्जाम्पल में जैसे अगर देखें तो किसमें पाया जाएगा? संघ संघ सीले सीलेंट रेटा के वर्ग किसमें? एंथोजोआ में, एंथोजोआ। और संघ टोनीफेरा, संघ टोनीफेरा। और किसमें? और संघ हमारा इका इका इनोडर्मेटा, संघ इका इनोडर्मेटा के वयस्क जंतुओं में अरीय सममिति पाया जाता है, ठीक है ना।
जैसे कि स्टार फिश में, स्टार फिश में भी हमारा क्या होता है? अरीय सममिति होता है। अभी बताएंगे, इसमें लिख लेंगे स्टार फिश। अगर नोट नहीं किए हैं तो नोट कर लीजिएगा। अरीय सममिति किसमें होता है? तो स्टार फिश में, स्टार फिश में हमारा अरीय सममिति होता है, स्टार फिश में। ओके, अगला हमारा आता है द्विपार्श्व सममिति। क्या आता है? तो आता है द्विपार्श्व सममिति। हेडिंग डालेंगे द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति। द्विपार्श्व सममिति में देखें तो द्विपार्श्व सममिति में उन जंतुओं में पाई जाती है जिसमें पृष्ठ व अधर तल के साथ साथ अग्र व पश्च भागों का भेद भी स्पष्ट होता है और ऐसे जंतुओं को मध्य लंब अक्ष से काटने पर जंतु दाएं व बाएं दोनों समान में बट जाते हैं तो उसे हम द्विपार्श्व सममिति कहते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे? ऐसे जंतु, ऐसे जंतु, ऐसे जंतु जिसे मध्य लंब अक्ष, जिसे मध्य लंब अक्ष से काटने पर, से काटने पर जंतु दाएं व बाएं, जंतु दाएं व बाएं दो समान, दो समान भागों में बंट जाते हैं, दो समान भागों में बट जाते हैं तो उसे, तो उस जंतु को या फिर उस जंतु को द्विपार्श्व सममिति, सममिति कहते हैं। तो उस जंतु को क्या कहा जाता है? द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममित जंतु कहते हैं। जैसे किसमें किसमें होता है? तो वह हमारा होता है, अगर देखें तो प्लेटी हेलमिथीज और एस्केलिम्थीज व एनिडा और आर्थ्रोपोडा और कशेरुकी जंतुओं में। किसमें किसमें? जैसे हम लिख लेंगे एनिलिडा, एनिलिडा और आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा पोडा और कशेरुकी कशेरुकी जंतुओं में, कशेरुकी जंतुओं में द्विपार्श्व सममिति होता है। ठीक है ना, इतना आप लोग याद रखिएगा। और वहीं पे देखिए हम लोग तीन ठो थे, एक गोली सममित या असममित। तो गोली सममित या असममित देख लेते हैं क्या होता है, उसको भी हेडिंग डाल लीजिए। अगर इसमें देखें तो द्विपार्श्व सममिति में हमारा क्या आता है, तो द्विपार्श्व सममिति में मकड़ी आती है। क्या आती है? मकड़ी। मकड़ी जो होती है वो क्या होती है? द्विपार्श्व सममिति होती है। अगला आता है वो आता है हमारा गोलीय सममित या असममित। गोलीय सममित या असम असम असममिति। गोलीय सममित या असममित क्या होती है, तो इसको सीधा लिखिएगा आप लोग। जंतुओं के मध्य तल से दो या दो से अधिक भागों में विभक्त करने पर यदि विचाराधीन भाग समान दर्शाते हैं तब उसे असममित कहते हैं या फिर गोलीय सममित कहा जाता है। यहाँ पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे जंतुओं को जंतुओं को मध्य तल मध्य तल से दो या दो से अधिक भागों में विभक्त करने पर जंतुओं को मध्य तल मध्य तल से दो या दो से अधिक भागों में विभक्त करने पर यदि विचाराधीन भाग समानता नहीं दर्शाते, विचाराधीन भाग समानता नहीं दर्शाते दर्शाते हैं तो उसे गोलीय सममित सममित या असममिति कहते हैं, असममित कहते हैं, गोलीय सममित या असममित कहा जाता है। जैसे किसमें, तो गोलीय सममित या असममित में हमारा क्या आता है, तो कह सकते हैं आप हमारा शरीर मछली का, क्या मछली का, यहाँ पे लिख लेंगे जैसे कि मछली का, ठीक है ना। इतना मेरे प्यारे बच्चों नोट कर लीजिए। अगला लेक्चर हम लोग इसके अगले वाले वीडियो में डिस्कशन करेंगे। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।